हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा survivor series wargames के बिहाइंड the scene pictures में कुछ इंटरेस्टिंग pictures जो कि बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है। आप लोगों को भी देखने में बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है, जो कि कुछ राज भी छुपे हुए हैं उन pictures में और उनमें हमारे ट्राइबल चीफ भी शामिल है। तो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग pictures मैं आप लोगों को इस वीडियो में दिखाऊंगा, जो कि survivor series 2022 जो wargames का survivor series हुआ था उसके बिहाइंड the scene pictures है। तो वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग देख पा रहे होंगे tribal chief head of the table the undisputed WWE universal champion Roman Reigns को। romanreigns यहाँ पर बेसिकली क्लियर हो चुके हैं, बिल्कुल रेडी हो चुके हैं अपने मैच के लिए। I think ये romanreigns के मैच से बिल्कुल जस्ट पहले के pictures है, क्योंकि romanreigns यहाँ पर बिल्कुल रेडी खड़े हुए हैं और वो अपने जो है एंट्रेंस के लिए बिल्कुल रेडी है। और आप लोग इन pictures में देख पा रहे होंगे रोमन के अब जो बॉडी है वो कितना बैंगर दिख रहा है, मतलब romanreigns ऐसे बहुत ही ज्यादा पावरफुल दिख रहे हैं। वैसे मैं आप लोगों को बता दूं, जब भी कोई बिहाइंड the scene photo आता है वो ऐसे बैंगर तो दिखता है, बट यहाँ पर यानी कि survivor series wargames का जो बिहाइंड the scene pictures है इनमें ट्राइबल चीफ बहुत ही ज्यादा बैंगर दिख रहे हैं। अब आप लोगों को भी क्या लग रहा है romanreigns बैंगर या फिर मुझे सिर्फ लग रहा है? आप लोग अपना ओपिनियन जरूर कमेंट्स में देते रहना। लेकिन जहां तक मुझे लगता है रोमन अपने इन pictures में बहुत ही ज्यादा बैंगर ऐसे बवाल वाले दिखते हैं। ऐसा नहीं होता है कि romanreigns जब एंट्रेंस करते हैं तो एंट्रेंस के टाइम यानी कि लाइव टीवी पर इतना बैंगर दिखते नहीं है रोमन, बट यहां पर बहुत ही ज्यादा खतरनाक दिख रहे हैं ट्राइबल चीफ romanreigns। तो क्या कहना है आप लोगों का रोमन के pictures के बारे में जो कि survivor series के बिहाइंड the scenes है? अपना ओपिनियन कमेंट्स में देते रहना। अगली पिक्चर में आप लोग देख पा रहे होंगे थ्योरी को। थ्योरी बहुत ही ज्यादा खुश लग रहे हैं और वो माइकल कोल के साथ सेल्फी ले रहे हैं। अब इसमें एक इंटरेस्टिंग बात और भी है, क्योंकि दोस्तों जो ट्रिपल एच है उसने थ्योरी का जो सेल्फी वाला गिमिक है उसे ड्रॉप कर दिया है। मतलब अब जो ऑस्टिन थ्योरी है उसका कैरेक्टर ट्रिपल एच ने सीरियस कर दिया है। अब वो पुराने बच्चे वाले ऑस्टिन थ्योरी नहीं रहे, लेकिन फिर भी survivor series के टाइम पर भी जो थ्योरी था वो एक सीरियस कैरेक्टर में था, लेकिन बिहाइंड the scene pictures में जो थ्योरी है वो फिर भी सेल्फी ले रहे हैं। और माइकल कोल के साथ जो उन्होंने सेल्फी लिया है वो बहुत ही ज्यादा फनी लग रहा है, क्योंकि जो रिएक्शंस आ रहे हैं दोनों की तरफ से बहुत ही ज्यादा फनी लग रहे हैं। ऊपर से ऐसा लगता है जो थ्योरी है वो माइकल कोल में बगल के बैठे हुए हैं, पता नहीं ऐसा कुछ लग रहा है। आप लोगों को क्या लगता है? अपना ओपिनियन जरूर कमेंट्स में देते रहना। वैसे आप लोगों को ये पिक्चर क्या ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है या फिर नहीं, आप लोग अपना ओपिनियन कमेंट्स में दे सकते हैं।
बात करते हैं अगली पिक्चर के बारे में, जो कि है the visionary the revolutionary Seth freaking Rollins का पिक्चर। सेथ रॉलिंस बेसिकली यहाँ पर बैठे हुए हैं, बहुत ही ज्यादा निराश लग रहे हैं। मतलब जो सेथ रॉलिंस है वो बहुत ही ज्यादा परेशान लग रहे हैं इस पिक्चर में। मोस्ट लाइकली इस पिक्चर में सेथ रॉलिंस मैच के बाद बैठे हुए हैं। मतलब सेथ का जो मैच था थ्योरी एंड बॉबी लैशली के अगेंस्ट, उसके बाद ये पिक्चर लिया गया है, क्योंकि यहाँ पर सेथ रॉलिंस के पास चैंपियनशिप भी नहीं है। मतलब जो यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप है सेथ फ्रीकिन रॉलिंस का, उसे हारने के बाद इस पिक्चर को सेथ का लिया गया है। वैसे सेथ रॉलिंस बहुत ही ज्यादा परेशान लग रहे हैं इस पिक्चर में। क्या आप लोगों को भी यही लगता है कि सेथ रॉलिंस परेशान है इस पिक्चर में या फिर नहीं? आप लोग अपना ओपिनियन कमेंट्स में दे सकते हैं। बात करते हैं अपनी लास्ट पिक्चर के बारे में, जो कि है the tribal chief, the head of the table, the undisputed champion Roman Reigns का। romanreigns यहाँ पर बेसिकली घूम रहे हैं, जो पूरा स्टेडियम है उसे देख रहे हैं, क्योंकि सीट्स यहाँ पर बिल्कुल खाली पड़े हुए हैं। आई थिंक इस स्टेडियम में फैंस के आने के बहुत ही ज्यादा पहले के पिक्चर्स हैं, क्योंकि यहाँ पर romanreigns स्टेडियम में घूम रहे हैं। और यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग, एक नोट करने वाली बात एक और है, जो कि है romanreigns अकेले हैं यहाँ पर। मतलब romanreigns का जो पूरा का पूरा ब्लड लाइन है वो romanreigns के साथ नहीं है, ना ऊसोस रोमन के साथ है, ना सेमीज है, ना पॉल हेमन एंड ना सोलो सिकोआ। बिल्कुल romanreigns यहाँ पर अकेले हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा जल्दी हमें देखने को मिल सकता है रोमन एंड रॉक के स्टोरी लाइन में, क्योंकि माना ऐसा जा रहा है जो पूरा का पूरा ब्लड लाइन है वो रॉक की तरफ जाने वाला है, मतलब रॉक की साइड लेने वाला है और romanreigns अकेले होने वाले हैं। जिसके बाद romanreigns हमें कुछ ऐसे देखने को मिल सकते हैं। मतलब romanreigns अकेले कितना बुरा दिख रहे हैं, क्योंकि ब्लड लाइन का पूरा जो फैक्शन है वो एक साथ जब एंट्रेंस करते हैं, जब एक साथ घूमते रहते हैं तो बहुत ही ज्यादा कमाल के लगते हैं। लेकिन इन सब में अगर ट्राइबल चीफ ऐसे अकेले हो, वो भी पॉल हेमन के बिना, मतलब पॉल हेमन रोमन को बिल्कुल भी अकेले छोड़ते नहीं है, लेकिन रोमन पॉल हेमन के बिना घूम रहे हैं, बहुत ही ज्यादा ऐसे वीक देख रहे, दिख रहे हैं romanreigns. अब क्या आप लोगों को भी ऐसा लग रहा है या फिर नहीं? आप लोग अपना ओपिनियन कमेंट्स में दे सकते हो। ये थे survivor series wargames के कुछ बिहाइंड द सीन के इंटरेस्टिंग जो है pictures, मुझे लगा आप लोगों को दिखाने चाहिए। उम्मीद करता हूं आप लोगों को इन pictures में देखने में बहुत ही ज्यादा मजा आया होगा। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।